आज मैं आपके साथ बहुत ही बढ़िया यम्मी टेस्टी सुपर टेस्टी ना सब्जी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आपको बहुत पसंद आएगी और पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। मैंने इसे राइस के साथ सर्व किया है, आप पूरी पराठे नान के साथ भी इसे खा सकते हैं। इसके लिए मैंने कच्चे केले लिए हैं। कच्चे केलों को ना कुकर में डालकर हम एक विसल आने तक बॉईल कर लेंगे। वैसे चाहें तो आप इसे खुला भी उबाल सकते हैं, क्योंकि मैंने जब इसमें एक विसल लगाया तो ये ओवर कुक हो चुका था और बीच में से फट भी चुका था। तो विसल आने के बाद इसे बहुत अच्छे से ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के मैंने चेक कर लिया था क्योंकि ये सेमी गर्म भी था, थोड़ा चुका है ये बिल्कुल एक विसल में ही। तो बस इसी तरीके का हो चुका था, लेकिन फिर भी ठीक था ये। तो मैंने इसको अच्छे से छील लिया है। आप चाहें तो किसी मैशर की हेल्प से, फोक की हेल्प से बेस्ट है, हाथों से इसे मैश कर लें। इसका उसके बाद इसमें कटा हुआ प्याज डाल देंगे हम। इसके साथ ही इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग हम हरी मिर्ची डालेंगे। अदरक तो इसमें बिल्कुल ज़रूर डालिएगा, अदरक का स्वाद बहुत अच्छा आ रहा था इसमें। साथ में मैंने आधा कटा हुआ नींबू भी डाला है, खट्टा फ्लेवर इसमें बहुत ही टेस्टी लग रहा था। इसके साथ ही ग्रेवी के लिए मैंने टमाटर, प्याज, हरी मिर्ची और लहसुन को मैंने सरसों के तेल में पकने के लिए रख दिया। इस तरीके से पकाकर ग्रेवी बनाओ तो बहुत टेस्टी बनती है। तो अब बैटर में हम कोफ्तों के लिए डालेंगे हरा धनिया, नमक डालेंगे और पैन में भी थोड़ा सा नमक डाल देंगे कि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए और एक बार मिक्स कर लेंगे इसको। आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है तो लाइक शेयर कमेंट्स भी ज़रूर कीजिएगा। कोफ्तों में हम कलर्स के लिए हल्दी डालेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्ची डालेंगे और स्वाद के अनुसार इसमें धनिया पाउडर डालेंगे और इन सभी चीज़ों को हम मिला लेंगे। एक बार मिक्स करके देख लीजिएगा, मैंने गरम मसाला भी डाला है इसमें। मुझे थोड़ा सा लिक्विड लगा तो मैंने इसमें बेसन ऐड किया है। वैसे बेसन थोड़ा सा ज़रूर डालिएगा, इससे बाइंडिंग बहुत अच्छी मिलेगी कोफ्तों को। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस डो भी बिल्कुल चुका है तो इसको कर देंगे साइड। एक बार देख लेते हैं, ये बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। गैस की फ्लेम को बंद करके इसे साइड कर देंगे और कढ़ाई रख देंगे इसको डीप फ्राई करने के लिए कोफ्तों को। आप इसकी टिक्कियाँ बनाकर शैलो फ्राई कर सकते हैं, किसी भी केचप के साथ, फेवरेट चटनी के साथ इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो मैंने इसके गोल गोल लड्डू बना लिए हैं। आप इसे और भी कोई इंटरेस्टिंग शेप दे सकते हैं, जैसे फ़िश का शेप भी काफ़ी अच्छा लगता है इसका, तो आप उस तरीके से भी बना सकते हैं। तो मैंने इसको कर दिया है डीप फ्राई। कढ़ाई में मैंने तीन से चार बॉल्स डाली हैं, वैसे तो मैंने पाँच बॉल डाली थी फर्स्ट बैच में। और इसमें कोई झंझट नहीं है कि ये फट जाएगा तेल में या प्रॉपर बंधेगा नहीं, बनाने में फटना नहीं चाहिए, तो ऐसी कोई इसमें टेंशन कुछ नहीं होने वाला है इसके साथ। ये बहुत ही आराम से बन जाती है। और जब अच्छा सा कलर आए तो इसको निकाल लीजिएगा। और ग्रेवी के लिए अब हम क्या करेंगे ना, मैं इसको पैन में ही बना लूँगी। पैन में मैंने अब डाला है जीरा, साथ में तेज पत्ता डाला है और इसके साथ ही ना थोड़ा सा कटा हुआ प्याज भी डाल देंगे, एक कटा हुआ प्याज। बाकी के हमने ग्रेवी में तो पीसा ही है, लेकिन इससे ना मसाले भुनने से जलते नहीं हैं। अब डालेंगे हल्दी अच्छे कलर के लिए, मिर्ची डालेंगे टेस्ट के लिए, ग्रेवी को थिक बनाने के लिए धनिया पाउडर डालेंगे, मैं दो चम्मच डाल रही हूँ। और इसके साथ ही इसमें नमक डालेंगे, कस्तूरी मेथी डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। इन सभी चीज़ों को भून लेंगे। उसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया था ना, उसे भी डालकर बहुत अच्छे से भून लेंगे। और ना जैसे ही कलर सेपरेट हो जाएगा ना, तो इसमें जो मिक्सी में मसाला थोड़ा बहुत लगा हुआ था ना, उसी में पानी डालकर इसमें डाल देंगे। देखिए ग्रेवी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा, क्योंकि कोफ्ते ऑलरेडी पके हुए हैं तो ज़्यादा वो पानी भी कंज्यूम नहीं करेंगे, तो इस बात की टेंशन मत लीजिएगा। तो थोड़ा सा ग्रेवी वाला बनाएंगे तो वैसे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो मैंने इसमें पानी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, मतलब अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग रखा है इसमें। और बॉल्स डाल देंगे, अच्छे से दो उबाल दे देंगे ढककर, और हरा धनिया मिलाएं। आप इसे एंजॉय करें। आपको ये रेसिपी पसंद आई ना तो प्लीज़ अपनी नेक्स्ट रेसिपी मुझे ज़रूर लिख भेजिएगा कि मैं कौन सी लेकर आऊँ। तो तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखें और लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। इसी तरीके की मैं कुकिंग्स की रेसिपी आपके साथ डेली एक ब्लॉग शेयर करती हूँ, तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट।